हेलो स्टूडेंट्स, आप कैसे हो? मैं आपकी Hindi टीचर मिसेस K.Sultana आपको भाषा माधुरी का पाठ 2 Chatur Kauwa पढ़ाने जा रही हूँ। इस कविता के कवि हैं शशिपाल शर्मा। बच्चों, आपने प्यासा कौवा कहानी सुना होगा, उसी कहानी पर आधारित यह कविता है। बड़ी प्यास से मारा मारा भटक रहा कौवा बेचारा, गांव-गांव में नगर नगर में पानी ढूंढ ना पाया हारा। सा सा एक घड़ा जो देखा पर पानी था थोड़ा उसमें, कंकड़ कंकड़ चुनकर कौवा लगा फेंकने बीच घड़े में। घड़े की गर्दन तक जब पानी पहुंचा तब निज प्यास बुझाई, अक्ल और मेहनत के बल पर किसने नहीं सफलता पाई। इस कविता में कवि कहना चाह रहे हैं कि एक कौवा था जिसे बहुत प्यास लगी थी और वह पानी के लिए इधर उधर भटक रहा था। उसने पानी ढूंढने के लिए गांव-गांव, नगर-नगर सभी जगह कोशिश किया, लेकिन उसे पानी नहीं मिला। सहसा उसे एक जगह एक घड़ा दिखा और वह उसमें देखा कि पानी बहुत थोड़ा है। उसने एक एक कंकड़ उठाकर घड़े में डालना शुरू किया। डालता डालता जब पानी घड़े के गर्दन तक पहुंचा तब वह अपनी प्यास बुझा ली और वह प्यास बुझाकर वहां से उड़ गया। इसमें उसने अपनी अकल, मेहनत और बल पे ही सफलता पाई। बच्चों, आपने इस कविता से क्या सीखा? इस कविता से आपको क्या सीख मिलती है? इससे यह सीख मिलती है कि मनुष्य अगर अपना बुद्धि, बल और अक्ल लगाए तो उसे हर कार्य में सफलता मिलती है और वह कभी भी कहीं पे पीछे नहीं हट सकता। अगर वो अपना समय पे, सही समय पे बल, बुद्धि और मेहनत नहीं करेगा तो वो जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकता है। और उसे जीवन में सफलता पाने के लिए अपने मेहनत और अक्ल पे हमेशा भरोसा करना चाहिए और उसे सही समय पे उपयोग करना चाहिए, तभी वह जीवन में उन्नति प्राप्त कर सकता है। अब बच्चों, मैं इस कविता में जो भी कठिन शब्द है मैं आपको बताने जा रही हूँ। इसमें कठिन शब्द आप अच्छे से याद करिएगा और इसे कॉपी में लिखिएगा। प्यास, कौआ, निज, मेहनत, बेचारा, गांव, बुझाई, सफलता, साहसा, कंकड़, अक्ल, फेंकने। बच्चों, अब इस कविता के शब्दार्थ को भी आप अपने कॉपी में लिखकर याद करिएगा। इस कविता में एक ही शब्दार्थ है, निज। निज मतलब अपना। बच्चों, अब आप घर में रहकर इस कविता को अपने कॉपी में सुंदर अक्षर में लिखिएगा, इसके कठिन शब्द लिखिएगा, शब्दार्थ लिखिएगा और अच्छे से याद करिएगा। Thank you everybody. Stay home, stay safe. Bye बच्चों।